नमस्कार आप देख रहे हैं हला बोला आपके साथ मैं हूँ अंजिरा उमकश्यप अब दूसरे हिस्से में इस पूरी बहस के हम आ गये हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले क्यों आपको एक बार फिर से सुना दे क्या कहा है AIMIM के मुख्या असदुदीन ओवैसी ने क्यों कह रहे हैं वो कि मैं भारत माता के नारे भारत माता की जय के नारे नहीं लगाओंगा प्राम होना था कभी तो प्रैंट का फिर में 1925 की अबाद 2016 में ख्याला नहीं और प्रैंट देंगा क्यां क्या हुआ हिंदुस्तान के हो मिनिस्टर राजनाज सिंसा आपके है और बापक है खयो के हो दिये पाकिस्तान जिनाबाद पाकिस्तान पाकिस्तान तीवी है इंग्रिया में तो रहा है यह तो ऐसा हो गया कि खुषेला कर फोला भीगार ख़ाए और उसके सामें राकरपाइट होना असरुति नहीं इसी दिना हो रहा है मैंने लगाता नारा क्या करते आप जिस तरह की चुटकी लेले कर वो बोल रहे है क्या एक विवात खड़ा करने की नए सिरे से वो कोशिश कर रहे हैं अब अपने नजर यह से देखते उसको गड़बर लगता है लेकिन आपने पचपन मिनिट का पूरा बयान नहीं सुना है उनका अगर आप पूरा भाशन सुनते तो उस भाशन में विकास की भी बात की थी डेवलप मेंड की भी बात की थी और उसमें यह भी बात की हिए घीक मैं अभी से आराइसेे वालों में फाकिसिंदावाद के नारे लगे तो तो कि तीसरी कक्षा में रहने का धिकार नहीं है आप आने से समझार नहीं हुआ सकते हैं आप जो हिंदुत्वा करते हैं लोगों की यह राजिती की भासा नहीं है हम उसके अगेंस्ट हैं हिंदुत्वा की आवस्दा कर लो लेकिन यह भासा नहीं है पहले समीज सिखनी चाहिए संसकार सिखना चाहिए और मैं बता दू पहले आप सुन लिजे मेरी बात पहले सुन लिजे अंजरा जी मुझे कहने दीजा है आपने बोलने दिया कॉंग्रस का दिवेशन था अरे अरे सुन लो पास ने पतांस आप सुन लिजे अरे बोले आपको लाट का सुन आप ने वजे से अज देश की आहलत हो गई है एक सकंड एक सकंड एक सकंड अंजरा जी मुझे तीस सकंड चाहिए अंजरा जी सकंड नीसो बात कहना चाहता हूं जिन्ना पहिस्कार करका चलागा है, इसी जिन्ना का उप्षे से होवेती, इसी जिन्ना जो कहता है भारत माता की जैकार करना होता है, जो ब्यक्ति कहता है, मैं अपनी मात्री भूमी का जैकार नहीं करूँगा, उसको हम क्या कहें, कोई हमें परिवासित कर दे, है कि बाइट को से नहीं है अधो उसका वो उसका जो भाशन था वह किस मुझे मुझे आप से पेट्रोटिजम का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए यह मेरे दिल मेरे दिल मेरे देश का प्रेम मेरे दिल मेरे जिन्ना का वो जिक्र कर रहे है तो फिर लालकृष्ण अडवानी जी ने क्या बोला और क्या हुआ सवाल यह है कि पीछे जाने पर बहुत सारी बाते निकलती है कानूनन क्या कोई कारवाई हो सकती हो वैसी पर इस पर मुझे एक एक फैक्चुल जवाब दीजया पीछे जाने पर बहुत सी बाते नहीं अजिना जी मैं फैक्चुल जवाब देता हूँ भारत का सोतंता संग्राम जब शुरू हुआ क्रांतिकारियों का पहला संगठन बना था बंगाल मैनुश्वी रन समीती उसमें हिंदू-मुसल्मान दोनों थे वारिस पठान साब से पूर्चा हूँ उन्होंने भारत माता की जय बोला था कि नहीं अश्पाक उल्ला खां जो की काकोरी कांड में जेल गए फांसी पे चड़े चंशेकर आजाद रामपुरसाद बिस्मिल के साथ भारत माता की जय जेल ने बोला था कि नहीं बोली ये वीर अब्दूल हमीन ने अगर कोई नहीं झालाता की जय नहीं बोलेगा तो देशद्रूई हो गया डिकांड मनलत नहीं मैं तो मैं है घारत माता की जय नहीं बोलेगा तो देशद्रूई हो सबस्कार की दुहाई देते हैं और जब बहस करने के लिए आते हैं तो ऐसे चीखते हैं दूसरे पर मेरी आप सबसे एक बार रिक्वेस्ट है गुजारिश है प्लीज एक एक करके बोलें मैं संजे निर्पम जी आप बोलना चारे है तो उसके आत पवन जी फॉरण आपके पास आ रही हैं संजे जी अंजना जी मुझे दो तीन बातें कहनी है पहली बात ये दोनों तरफ कठ मुल्ले हैं दोनों तरफ कटर कंथी विचार भारा है दोनों तरफ भावनाओं और जजबात के नाम पे अपने लोगों को बढ़काने का कारकम चल रहा है गुलाम नभी आजाद किदर खड़े हैं और कुछ नहीं मुस्लिम भावनाएं बढ़काते हैं और मैं उसका भी जवाब देने के लिए तैयार हूँ पहली बात मैं बोलता हूँ ना लेकिन अभी डिवेट तो वेसी पे हो रही है तो मैं गुलाम नभी भी कैसे चला जाओं मुझे सुबह सुबह बोला कहता है कि अगर बीजेपी को यही चाहिए कि इस देश में अगर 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 इस देश में बीजेपी यह चाहती है हिंदू भावनाएं बढ़काके मुस्लिम भावनाएं बढ़काके देश में काम चले तो ठीक है बीजेपी को मुबार रखें और वेसी इस देश की सक्ता में सब्सक्राइब तुम्मारे लोगों नंका बलतकार करते हो बलतकार करने के बाद भारतमाता की जप होते हैं। लेकिन आरे से इद्धेस से बना नहीं है आरे से की आलोचना किजिए लेकिं संसकार हिंता के साथ मत किजिए अरे से इसकों को पहले है गुलाम नभी आजाद के अमरित वर्षा करें एक से गुलाम नभी आजाद का नाम आया है अपने दर्शकों को सुना देते हैं एक सेकंड सर एक से गुलाम नभी आजाद ने किनी वजों से हम नहीं सुना पाई है गुलाम नभी आजाद ने दरसल ये कहा है कि ISIS और RSS दोनों के लिए ही मैं उतने ही घुस्से में हूँ दोनों से ही हम उतनी ही नफरत करते हैं एक स्टेज में नहीं खड़ा कर दिया हूँ बिल्कुल बिल्कुल बोल सकता है संजे जी के बाद मैं फॉरण आ रहे हैं आईएस्बी धर्म के आधार पर एक राज्य की कन्फनन वत्ता है मुझे लगा कॉंग्रेस में कुछ लोग दिवालिया है पूरी कॉंग्रेस मांसिक रूप से दिवालिया होचकी है भारत भारत कई धर्मों का देश है यहां सब ही धर्मों को साथ में रहने के लिए यह नारा लगाने की जरूरत नहीं है मैंने जो कहा है सही कहा है देखें मैं बहुत संक्षित न बोलूँगा क्योंकि बड़े उत्तेजित आपके पैनलिस है पहली बात तो यह है कि भारत माता की जय कहने में किसी को संकोच नहीं होना चाहिए पर मोहन भागवजी के कहने पर क्यों कोई भारत माता की जय बोले किसी को भी इस देश में किसी के लिए अपना पेट्रियोटिजम अपनी राष्टर भक्ती को प्रूव करना जरूरी नहीं है हम सब भारतिय नागरिक है पहली बार दूसरी बार अगर गुलाम नभी आजाज जी ने कहा कि हर कटर पंती सोच की वो खिलाफत करते हैं तो इसमें गलत क्या है तीसरी चीज आरसेस इस वक्त सोच रही है कि घुलाम नभी आजाज ने उनकी तुलना आईस आईस से किये शायद ये कुछ ज्यादा थी पर भाई ये कहना चाहता हूँ गोट से दिवस कौन बनाना चाहरा है किस ते आज गुरू गोलवाल कर आरसेस के सरसंग चालगते चालिस साल तक उन्होंने लिखित रूप में कहा है कि भारत में जो गेर हिंदू है उनके लिए कोई अधिकार नहीं होने चाहिए नागरिक के भी नहीं वीर सवारकर जो कि आरसेस उनको पूच्च अमागती उन्होंने कहा है तो और मुसल्मान दो अलग अलग राष्ट है मैं यह कहना कर रहे हैं तो आरेसेस में सर एक मिनुट सर मैं कोट कर रहा हूं आपको मैं गलत नहीं कह रहा हूं अरे पावन्जी आप कहां से कोट कर रहे हैं किस पूस्त के लिखा हुआ है अरे मैं मैं बता दूं अरे अरे बंच अप थौस ऑन लाइन है तर माइट लिखें लिखती है अचे लिखा दीजिए लगलत ऑन अब कर बारे मैं इंसे पाहली अथिकार नहीं कहा रहे हैं करता है आपको पूछना चाहती हूँ क्या असहेज रूप से भी भारत माता की जै बोलने में आपको संकोच होता है हाई यह नहीं है हमारे दिल से आता है हम प्राउट इंडियन मुस्लिम है लेकिन कोई अगर हमारे को गले पर छुरी रखके बोलेगा क्या भारत माता की जै के नारे के नाम पर नए सिरे से एक विवात खड़ा करने की कोशिश कर रहे है असाद दूदीन ओवैसी इस सवाल हमने हला बोल देखने वाले दर्शकों से पूचा था 92 फीस दी कहते है हाँ सिर्फ विवात खड़ा करने का बहाना है आठ पीस दी कहते है नहीं इसे के साथ हला बोल में इतना ही देश दुनिया के बाकी खबरों के लिए आप देखते रही है हादरबाद की एक अदालत ने विजए मालिया के खलाफ गए जमानती वारिंट जारी किया है बैंकों के 9000 करोण और डकार में के आरोपी विजए मालिया के मुश्किल बढ़ गई है और पुलिस पैसे वाले बाबु मेरा बजट बना दो